कर hurdle willingly उसमय रोंड पे थे उसम्र की तरफे उसकी वर्श्टना करते हैं कनडैम करते हैं इस तरहकि वारदाज जो है पिछले काफी समय से उगरवादी जो है वो उन्जाम दे रहे हैं क्यूंकि उन जम्मू और कश्मीर जो है पीस्फुल हो चुका है आज की डेट में जिस तरह से देखें कि पहले भी कटुआ में दो बारदातें हुई और एक बारदात में मिलिटेंस जो हैं दो मिलिटेंस जो हैं वो मारे गए और आज की डेट में जिस तरह से कश्मीर में भी पिछले तीन दिन पहले जिस तरह से चार मिलिटेंट्स जो है उसको आर्मी ने इलिमिनेट किया आज की जो गटना है कल की वो दर्शाती है कि किस तरह से जे लोग जो है फ्रस्टेट हो चुके हैं और जे जो कोशिश कर रहे हैं जो अमनात की जातरा चल रही है जो बाकी जातराएं जो है स्ट्रीम लाइन में हैं तो मुझे लगता है कि किस तरह से ये सारी चीजे डिस्टरब हों उस पे उनका फोकस है और हम लोग जो है अपनी तरफ से हम लोग गवर्मन्न से भी डिमान करते हैं कि इस तरह से जो भी मिलिटेंट सामने आए उसको इलिमिनेट किया जाए और और यही प्रात्ना करते हैं कि भगवान उनकी आत्मा को शांती दे वो लोग शहीद हुए हैं मरे नहीं हैं वो शहीद हुए हैं और मैं समझता हूं कि इन गटनाओं को रोकने के लिए आर्मी और पुलीस की बहुत बड़ी बड़ा रोल रहता है और आने वाले समय में किस से वो सारे इन चीजों के उपर फोकस करेंगे और हम लोग अपनी तरफ से यही चाहते हैं कि यह जो चीजे हैं यह रुकनी चाहिए आर्मी जो है बिलकुल ऐसे लोगों को जो भी मिलिटेंट्स हैं और जो उनके ग्राउंड वरकर्स हैं उनको इलिमिनेट करें और किसी तर